नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने विधानसभा में कहा कि कोई भी योजना बंद नहीं होगी। हमारे पास सभी योजनाओं के लिए पर्याप्त धनराशि है। डॉक्टर मोहन यादव सदन में राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा के दौरान संबोधित कर रहे थे। इस पर नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने टोकते हुए कहा, लाडली बहना योजना पर कानून बना दें, जिस पर सीएम ने कोई जवाब नहीं दिया। सीएम ने कहा कि मोदी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त किया। आपकी सरकार में कई तरह से राम मंदिर को लटकाए रखा। हमारी सरकार 22 जनवरी को राम भक्तों का स्वागत करेगी। सीएम ने कहा कि 2028 में सिंहस्थ का भव्य आयोजन होगा, इसकी तैयारियां शुरू हो गई है। डॉक्टर यादव ने यह भी कहा कि मध्य प्रदेश में भगवान श्री कृष्ण के जहां-जहां पांव पड़े उन सभी पवित्र स्थानों को तीर्थ स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा। इससे पहले चर्चा के दौरान लाडली बहना योजना को लेकर जमकर हंगामा हुआ। कांग्रेस विधायक रावत ने कहा कि मैं मुख्यमंत्री से जवाब चाहता हूं कि लाडली बहना योजना चलेगी या नहीं, इस योजना के हितग्राहियों को महीने में दी जाने वाली राशि दी जाएगी या नहीं। नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार ने कहा कि राज्यपाल के अभिभाषण में संसद सा लगा, दिल्ली यहीं ला दें। राज्यपाल के अभिभाषण पर चर्चा के बाद विधानसभा की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। बता दें कि मध्य प्रदेश में सोलहवीं विधानसभा के गठन के बाद चार दिन का विशेष सत्र बुलाया गया था, जिसमें सभी विधायकों को शपथ दिलाई गई। साथ ही स्पीकर का निर्वाचन भी हुआ। सीएम ने लाउडस्पीकर पर कहा कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश पूरी तरह लागू कराया जाएगा। डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि मिल मजदूर के बेटे को मुख्यमंत्री बीजेपी ही बना सकती है। हम जनता के सेवक हैं। मेरी सरकार विधानसभा अध्यक्ष की छत्र छाया में विकास के काम करेगी। मैं गर्व से कह सकता हूं कि हमारा संकल्प पत्र हमारे लिए पवित्र धर्म ग्रंथ गीता और रामायण की तरह है। हम अगले पाँच साल तक संकल्प पत्र में दिए गए एजेंडे को एक-एक करके अक्षरशः पूरा करेंगे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।